आज हम विटामिन डी के बारे में बात करेंगे। ये बात जान के आपको बड़ी हैरानी होगी कि जितने लोग ये वीडियो देख रहे हैं उसमें से 50 परसेंट से ज्यादा लोगों में विटामिन डी की डेफिशिएंसी है। ये बात मैं चैलेंज के साथ बोल सकता हूँ। 2017 में जब मुझे दांत में थोड़ा सा पेन होने लगा था तो मैंने अपना फुल बॉडी चेकअप कराया था और उसमें बड़ा शॉकिंगली मुझे पता लगा था कि मेरी बॉडी में जो विटामिन डी का लेवल है वो बहुत ही कम है। नॉर्मली किसी भी इंसान के अंदर ब्लड में विटामिन डी का लेवल ट्वेंटी नैनोग्राम पर एमएल से ज्यादा होना चाहिए। अगर ट्वेंटी नैनोग्राम पर एमएल से कम है तो यानी विटामिन डी की डेफिशिएंसी है। और जो ओल्ड लोग होते हैं, जो बूढ़े हैं, उनकी बोन की स्ट्रेंथ मेंटेन करने के लिए ये मिनिमम 30 नैनोग्राम पर एमएल होना चाहिए। पर मैं बहुत सरप्राइज था जब मुझे पता लगा कि मेरे ब्लड में जो विटामिन डी का लेवल है वो सिर्फ 5 नैनोग्राम पर एमएल था। और ये मेरे लिए एक शर्म की बात भी थी क्योंकि मैं खुद एक मेडिकल स्टूडेंट था 2017 में और मेरे साथ सब कुछ जानने के बावजूद भी ऐसा हुआ। और मेरे प्रोफेसर ने मुझे बताया कि ये बहुत हैरानी की बात नहीं है क्योंकि आजकल पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन में फिफ्टी परसेंट से ज्यादा लोगों में विटामिन डी की डेफिशिएंसी है। पर ऐसा क्यों होता है कि विटामिन डी की इतनी डेफिशिएंसी होने के बावजूद भी हमें पता नहीं लग पाता? उसका मेन रीजन ये है कि विटामिन डी की डेफिशिएंसी होने पे जो सिम्टम्स आते हैं ना वो बहुत नॉन स्पेसिफिक होते हैं जो हम इग्नोर कर देते हैं। विटामिन डी नॉर्मली हमारी बॉडी में कैल्शियम और फास्फोरस के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है और वो एक्चुअली हमारी बोन्स को स्ट्रेंथ देता है। अगर विटामिन डी की कमी होगी तो बच्चों में रिकेट्स हो जाते हैं जिसमें बोन्स जो होती है वो टेढ़ी हो जाती हैं, या एडल्ट्स में इसी चीज को ऑस्टियोमलेशिया बोलते हैं जिसमें बोन्स बड़ी ही फ्रेजाइल होती हैं, बोन्स में फ्रैक्चर बड़े आसानी से हो जाता है। तो नॉर्मली विटामिन डी जरूरी है ताकि आपकी बोन्स के अंदर कैल्शियम अच्छे से डिपॉजिट हो पाए, बोन्स की स्ट्रेंथ बने, मसल्स के अंदर भी स्ट्रेंथ आए। और साथ में विटामिन डी के और भी कुछ फंक्शंस होते हैं जैसे कि हमारी इम्यूनिटी को मेंटेन करता है ताकि हम बीमारियों से लड़ पाए, और ये हमारे मूड को भी एलिवेट करता है। अगर विटामिन डी की कमी होगी तो बॉडी में न्यूरोट्रांसमीटर्स, जो ब्रेन में कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जैसे कि डोपामिन, सेरोटोनिन, जो हमें अच्छा फील कराते हैं, वो भी कम बनेंगे और विटामिन डी की कमी की वजह से लोगों को डिप्रेशन या लो मूड जैसे सिम्टम्स भी आ सकते हैं। तो जब भी किसी इंसान को विटामिन डी की डेफिशिएंसी होती है तो उसे बहुत वीकनेस और लेथार्जी जैसे सिम्टम्स आते हैं कि भाई वो सुबह उठा, काम पे गया और दोपहर तक ही वो इतना थक गया और कुछ करने का मन ही नहीं कर रहा है। पर ऐसी स्टेज में भी हम उसे बोल देंगे कि यार तू तो आलसी है, या फिर तेरा काम में मन नहीं लग रहा क्योंकि तेरा वर्क एनवायरनमेंट अच्छा नहीं है, तेरे ऑफिस में तेरा बॉस ठीक नहीं है, या फिर तेरे जो प्रोफेसर्स हैं, जो कॉलेज के टीचर्स हैं वो अच्छे नहीं है। दूसरी चीज उसका लो मूड हो सकता है। तीसरी चीज उसकी इम्यूनिटी कम हो सकती है, वो बार बार बीमार पड़ेगा, बहुत जल्दी से वो बीमार पड़ेगा, सर्दी जुकाम या जो भी सीजनल बीमारी है वो उसे हो जाएगी। तो ये सारी प्रॉब्लम जब किसी को भी होती है तो वो इग्नोर कर देता है, उसे लगता है कि शायद मेरा टाइम ठीक नहीं चल रहा या फिर आसपास का एनवायरनमेंट ठीक नहीं है, मेरे कॉलेज का, मेरे स्कूल का या मेरे वर्क प्लेस का, इसलिए ऐसे मेरे साथ हो रहा है। पर अगर ऐसी सिचुएशन में अगर कोई डॉक्टर उसके आसपास है, वो उसे बताएगा और उसका ब्लड टेस्ट कराया जाएगा जो कि डेढ़ या दो हजार रुपए में हो जाता है, तो नाइन्टी परसेंट केसेस में उसको विटामिन डी की डेफिशिएंसी आएगी ही आएगी। इसके दो रीजन है। पहला रीजन ये कि बाकी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के जैसे विटामिन डी हमको डाइट से प्रॉपरली मिल नहीं पाता, क्योंकि जो खाने की चीजें हैं उसके अंदर विटामिन डी का लेवल बहुत ही कम होता है। विटामिन डी यूजुअली आपको फिश में मिलेगा, कॉड लीवर ऑयल में मिलेगा या फिर एग्स में मिल सकता है। पर आप ऐसा तो नहीं है कि दिन भर एग ही खाते रहोगे या फिश खाते रहोगे, तो विटामिन डी जो आपकी बॉडी में जाता है थ्रू फ़ूड वो बहुत ही कम होता है, उससे आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हो पाती है। अगर आप एक बैलेंस डाइट लेते हो, अच्छे डाइट लेते हो तो बाकी सारे न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो आपको मिल जाएँगे, पर विटामिन डी तब भी लैकिंग रहेगा। दूसरा रीजन है कि विटामिन डी को हम सनशाइन हार्मोन भी बोलते हैं, सनशाइन विटामिन भी बोलते हैं, क्योंकि सनलाइट की प्रेजेंस में जब सनलाइट हमारी स्किन एब्जॉर्ब करती है तो हमारी बॉडी में ये सिंथेसाइज हो सकता है अपने आप, जिसमें लीवर और किडनी इसकी हेल्प करते हैं विटामिन डी को बनाने के लिए। पर यहाँ पर भी प्रॉब्लम है। पहली चीज की लाइफ हमारा आजकल लाइफ ऐसा हो गया कि हम सनलाइट के अंदर जाते ही नहीं है। दस से तीन बजे के बीच में दिन में जब अल्ट्रावायलेट बी रेज ज्यादा होती है सनलाइट में, उस समय हमें सनलाइट के अंदर जाना चाहिए। पर ऐसे टाइम में यूजुअली हमारा ऑफिस होता है, स्कूल होता है और इसलिए हम बाहर नहीं जा पाते। दूसरी चीज, अगर हम बाहर जाते भी हैं तो हमारी बॉडी तो एक्सपोज होती ही नहीं है, हम शर्ट पैंट पहन के जाते हैं, तो ऐसे में हमारा बॉडी के जो स्किन है वो तो ज्यादा एक्सपोज हुई नहीं, तो सनलाइट एब्जॉर्ब कहाँ होगी और विटामिन डी बनेगा कैसे? अगर आपको एक्चुअली सनलाइट के थ्रू विटामिन डी बनवाना है तो आपको एटलीस्ट पंद्रह से तीस मिनट सनलाइट में रहना है और जिसमें आपका ऊपर चेस्ट और बैक का एरिया और आपके लेग्स का एरिया भी एक्सपोज होना चाहिए। शर्ट पैंट पहन के जाके आपको सनलाइट नहीं मिलेगी। इसके साथ ही एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है आपके स्किन टोन का, क्योंकि इंडिया में और आसपास के एरिया में जो स्किन टोन होती है वो थोड़ी डार्क होती है, जिसमें मेलेनिन होता है। तो मेलेनिन की वजह से जो अल्ट्रावायलेट रेज है उसका एब्जॉर्प्शन स्किन में बहुत ही कम हो जाएगा, रुक जाएगा, और उसी की वजह से सिंथेसिस ऑफ विटामिन डी हमारे स्किन के थ्रू नेचुरली जो होना चाहिए वो नहीं हो पाता। हमें सनलाइट में बहुत ज्यादा देर रुकना पड़ेगा एज कंपेयर टू जो लोग गोरे हैं, क्योंकि हमारी स्किन में मेलेनिन सनलाइट के एब्जॉर्प्शन को रोक देता है। और साथ में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर ये भी है कि आजकल एयर में इतना एटमॉस्फेयर में पॉल्यूशन है कि हमारे स्किन तक जो अल्ट्रावायलेट बी रेज है वो पहुंच ही नहीं पाती। इसके अलावा अगर आप गाड़ी में बैठ के या फिर विंडो के पास बैठ के सोच रहे हैं कि आपको सनलाइट मिल जाएगी और विटामिन डी का सिंथेसिस हो जाएगा, तो भी आप गलत हो, क्योंकि जो गाड़ी में जो ग्लास होता है या विंडो का जो ग्लास है वो यूवी रेज को रिफ्लेक्ट कर देगा, या फिर आपने अगर सनस्क्रीन लगा रखा है तो भी यूवी रेज का एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा। तो आप सोच रहे होंगे कि जब हम खाने के थ्रू, चाहे जितना भी हम हेल्दी खाना खा लें, उसके थ्रू भी हमारी विटामिन डी की जो नीड्स हैं वो पूरी नहीं हो पाएंगी। और दूसरी चीज़, अगर हम सनलाइट में बहुत जोर ज़बरदस्ती करके बहुत एंथुजियाज्म और बहुत ही जोश के साथ बैठ भी जाए कि नहीं मैं तो रोज़ सनलाइट में जाऊंगा दस से तीन बजे के बीच में, मैं एटलीस्ट पंद्रह बीस मिनट तो सनलाइट में बैठूंगा ही और अपनी शर्ट वर्ट उतार के बैठूंगा ताकि सनलाइट एब्जॉर्ब हो, तब भी बड़ा मुश्किल है कि आपका जो बॉडी का रिक्वायरमेंट है यानी छह सौ से आठ सौ इंटरनेशनल यूनिट पर डे आपकी बॉडी को विटामिन डी की जरूरत है, तो भी ये मुश्किल है कि वो आपको मिल पाएगा। तो ऐसे में क्या करना चाहिए, मैं आपको अपने ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड से बता रहा हूँ, क्योंकि जब मुझमें विटामिन डी की डेफिशिएंसी आई थी तो उस समय तो एक्यूट क्राइसिस था, उसके लिए मुझे दवाई दी गई थी और विटामिन डी का कोर्स कराया गया था, जिसमें मैं वीकली सिक्सटी थाउजेंड इंटरनेशनल यूनिट की एक टैबलेट लेता था। ये टैबलेट की फॉर्म में भी आ सकता है या सैशे की फॉर्म में आता है, जिसको आपको दूध के साथ मिक्स करके पीना होता है, या फिर एक नैनो शॉट्स करके आता है जो कि छोटी सी डिब्बी होती है जिसको आप पी सकते हो डायरेक्टली बिना दूध के साथ मिक्स किए। पर उसके बाद से आज तक मैं विटामिन डी के सप्लीमेंट्स लेता हूँ, क्योंकि सप्लीमेंट के अलावा कोई प्रैक्टिकल तरीका नहीं है जिससे हमारी विटामिन डी की रिक्वायरमेंट्स पूरी हो पाए। पर यूजुअली मैं क्या करता हूँ, मैं टू इंटरनेशनल यूनिट की जो कैप्सूल्स आते हैं उनको डेली कंज्यूम करता हूँ, क्योंकि विटामिन डी एक फैट सॉल्युबल विटामिन है। तो जब भी आप विटामिन डी का कैप्सूल लोगे या सैशे लोगे या कुछ भी सप्लीमेंट लोगे तो उसे आपको खाने के बाद लेना है। जैसे आपने लंच किया या डिनर किया, जब आपने खाना खा लिया तो आपके इंटेस्टाइन में, आपकी बॉडी के अंदर फैट चला गया है, और जब फैट के ऊपर आपने विटामिन डी का सप्लीमेंट लिया है तो वो फैट के साथ कंबाइन होकर इजीली एब्जॉर्ब हो जाएगा और वो अपना इफेक्ट दिखा पाएगा, यानी बॉडी के अंदर बोन्स की स्ट्रेंथ बढ़ाएगा, कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन बढ़ाएगा, बोन्स और मसल्स की स्ट्रेंथनिंग कराएगा और आपको बेटर फील होगा, आपका मूड भी बेटर रहेगा, आपकी इम्यूनिटी भी बेटर रहेगी। पर अगर आप इसको गलत तरीके से ले रहे हो, यानी आप इसको खाने के साथ नहीं ले रहे या खाने के बाद नहीं ले रहे, तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है कि आपका विटामिन डी एब्जॉर्ब ही नहीं होगा। कई लोगों के दिमाग में ये डाउट आता है कि अगर विटामिन डी का कैप्सूल अगर हम रोज लेंगे तो कहीं उसकी टॉक्सिसिटी ना हो जाए। तो उसका आंसर ये है कि विटामिन डी की टॉक्सिसिटी तब होगी जब ब्लड में उसका जो लेवल है वो 80 नैनोग्राम पर मिलीलीटर से भी ज्यादा हो जाएगा, और वो तब होगा जब आप बहुत ज्यादा विटामिन डी का डोज पर डे ले रहे होगे। पर फिर भी मैं आपको सलाह दूंगा कि अगर आपका विटामिन डी लेवल कम आ रहा है, अगर आपने ब्लड टेस्ट कराया है जिसमें विटामिन डी का लेवल कम आया, तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, वो आपको बेटर तरीके से बताएंगे कि आपके लिए विटामिन डी का कितना डोज बेटर रहेगा। क्योंकि सपोज आपको सिवियर डेफिशिएंसी है विटामिन डी की, जैसे कि मुझे थी अपने टाइम में, तो वो आपको बहुत ज्यादा विटामिन डी का सप्लीमेंट देंगे, जैसे कि sixty thousand international unit per week, और ऐसा छह हफ्तों तक देंगे। पर अगर आपका थोड़ा सा डेफिशिएंसी है तो आपका डोज कम होगा। इसलिए कभी भी सप्लीमेंट स्टार्ट करने से पहले अपने डॉक्टर को एक बार कंसल्ट कर लें। अगर इस वीडियो के थ्रू आपको कुछ काम की चीज पता लगे जो आपके लिए यूजफुल है तो आप इसको जरूर लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि लाइक और शेयर करने से यूट्यूब का एल्गोरिदम पहचानेगा कि ये वीडियो रेलेवेंट है, ये काम की वीडियो है और ये वीडियो ज्यादा लोगों को सजेस्ट की जाएगी। तो ये वीडियो आप अपने फैमिली मेंबर्स के साथ, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं जिन्हें काफ़ी वीकनेस या काफ़ी लेथार्जी फील होती है, जिन्हें काम में मन नहीं लगता, जिनको आप आलसी मानते हो, या उन लोगों के साथ आप शेयर कर सकते हो जिनको आप चाहते हो कि उनकी इम्यूनिटी हमेशा अच्छी रहे, वो जल्दी बीमार ना पड़े और उनके अंदर विटामिन डी की डेफिशिएंसी ना हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।